University की दो नोटिफिकेशन जारी हुई हैं। ये नोटिफिकेशन है रिजल्ट को लेकर, तो कौन से कौन से रिजल्ट यूनिवर्सिटी ने जारी किए हैं ये जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो इस इन्फॉर्मेशन को थोड़ा सा भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि इसमें जो रिजल्ट जितने भी आए हैं वो back to back one by one हम डिस्कशन करेंगे। ओके, रिजल्ट एक्चुअली में कल आ चुके थे, बट जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो यूनिवर्सिटी नेक्स्ट डे जारी करता है। क्योंकि क्या होता है, जब ये सर्वर पर अपलोड करते हैं रिजल्ट्स को, वो एक्चुअली में कंप्लीट नहीं हो पाते, ठीक है, अपलोडिंग पे लगा दिया जाता है और जो पब्लिशिंग होती है उसमें टाइम लगता है। कुछ स्टूडेंट के निकलने शुरू हो जाते हैं same day, but next day आपको सारे के सारे कंप्लीट देखने को मिल जाते हैं। ओके, तो देख लेते हैं एक बार कौन से कौन से रिजल्ट हैं। दोनों पीडीएफ फाइल मैंने ऑलरेडी ओपन कर रखी है। सबसे पहले देख पा रहे होंगे आप, ये है, इसमें टोटल दस रिजल्ट हैं। ये रिजल्ट हैं फर्स्ट सेमेस्टर के यूजी के, ओके, अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए मेन के हैं। री अपीयर का कोई भी रिजल्ट नहीं है, फर्स्ट सेमेस्टर के रिजल्ट हैं ये। अंडर ग्रेजुएट 2021 से 24 का जो भी बैच करंट में चल रहा है उसके लिए। ओके, तो 10 के 10 रिजल्ट अब हम back to back one by one देखते हैं। BA pass course math batch 2021 से 24, ठीक है, और उसके बाद BA pass course without math, BCA, उसके बाद LLB five years, LLB three years. क्योंकि ये मैं आपको बताना चाहूँगा 2021 से 24, मतलब 2021 से ऑनवर्ड जितने भी बैच हैं वो हैं। ओके, उसके बाद BBA, BCom vocational, BSc actuarial science, और उसके बाद है बीकॉम पास, उसके बाद है बीकॉम कंप्यूटर एप्लीकेशंस, ठीक है। और ये जो रिजल्ट है आपको मैं एक बार बता देता हूँ, जो लिंक रहेगा रिजल्ट चेकआउट करने के लिए, आपको सीधा क्या टाइप करना है, क्रोम ओपन करके result dot C B L U dot online, क्योंकि नए स्टूडेंट हैं, मेन का रिजल्ट है फर्स्ट सेमेस्टर का, मे भी हो सकता है चेक करना ना आए तो आप चेकआउट कर सकते हैं। ये लिंक पे जाके आपको वहाँ पे क्या करना पड़ेगा, अपना आधार नंबर और अपना रजिस्ट्रेशन नंबर आपको एंटर कर देना है और आपका सेमेस्टर सेलेक्ट करके अपना रिजल्ट चेकआउट कर लेना है, ठीक है। और अब हम देखते हैं सेकंड नोटिफिकेशन। ये नोटिफिकेशन है पीजी के केस में, ठीक है, पीजी फर्स्ट सेमेस्टर जो लेटेस्ट बैच चल रहा है 21 से 23 या 21 से ऑनवर्ड जितने भी कोर्सेज हैं उनके ये रिजल्ट हैं मेन के लिए। ए, कोई भी री अपेयर का रिजल्ट इसके अंदर नहीं है। ए, ये टोटल रिजल्ट है 26, तो 26 रिजल्ट जारी हुए हैं पीजी के फर्स्ट सेमेस्टर के, ठीक है। बैच आप कंटिन्यू 21 से चलेंगे। तो मैं कोर्सेज बता देता हूँ, MA sociology, MSc physics integrated course, और उसके बाद है MSc mathematics integrated, MSc chemistry integrated, MA in history, MSW, MPS, MBA, MSc psychology, MSc physics, उसके बाद है एमएससी इन कंप्यूटर साइंस, और उसके बाद है एमए इन पॉलिटिकल साइंस।
उसके बाद हम थर्टीन नंबर पे पहुँच चुके हैं एम ए इन हिंदी और P G D C A, उसके बाद है एम एस सी ज्योग्राफी, उसके बाद है एम एस सी इन माइक्रोबायोलॉजी, उसके बाद एम ए रूरल डेवलपमेंट, उसके बाद M com, M S C mathematics, L L M, M S C botany, उसके बाद है एम एस सी बायोटेक्नोलॉजी, उसके बाद है M A in English, M S C zoology, M A economics और एम जे एम सी मतलब master of journalism and mass communication. Okay, first semester main के रिजल्ट आ चुके हैं इन सभी के। और आपको मैं बताना चाहूँगा result dot C B L U dot पे डॉट इन इस पे डॉट ऑनलाइन पे आपको विजिट करना पड़ेगा। मैं एक बार आपको ये लिंक ओपन भी करके दिखा देता हूँ क्योंकि फर्स्ट सेम के रिजल्ट हैं। पीजी के बच्चों को ऑलरेडी पता होता है क्योंकि पीजी वाले यूजी में भी देख चुके हैं अपने रिजल्ट बहुत सारे। तो सीधा मैं टाइप करता हूँ सी बी एल यू, क्या था उसमें, रिजल्ट था शायद, हाँ result dot C B L U dot online, इसको ओपन करके देख लेते हैं। तो जी हाँ, ये विंडो ओपन हो चुकी है। इसमें आपको यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर में एंटर करना है और आपका आधार नंबर, और यहाँ पे आपको देखिए मेन या रीअपीयर, अभी ये मेन क्या है तो मेन सेलेक्ट करेंगे, ओके, और साइन इन कर देना है, वहाँ से आपका रिजल्ट ईजिली निकल आएगा। ओके, अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अगर आप चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को क्विट करते हैं। Thanks for watching.